और खबरों में आगे बढ़ेंगे हिजबुल्ला चीफ नस्रल्ला के मारे जाने के बाद इस्राइली सेना ने पूरे लिबनान में हमले बेहत तेज कर दिये हैं। इधर प्रधान मंतरी नेतन याहू ने ऐलान कर दिया है कि हिजबुल्ला के साथ साथ अब इरान को भी नहीं छोड़ा जाएगा। इस रिपोर्ट में देखिए। मार दिया हिजबुल्ला चीफ काले ताबूत में जाएंगे इरान सीरिया यमन शुकरवार को बेरूत में इसराइली वायु सेना ने जिस तरह से हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला को भीशन धमाके से उड़ाया। उसे देखकर पूरे मिडलीस्ट में हड़कम पहिचिपा है। हिजबुल्ला चीफ नसरल्ला कामारा जाना लबनान युद का बहुत बढ़ा टर्निंग पॉינ्ट है अब लबनान में एक पी हिजबुल्ला काईसा टॉप कमानदन नही बचा है जो इजबुल्ला काईसा टॉप कमानदन नही बचा है करकाई अनाखनो नहातकेन बारेगा शनेदा अनाखनो युदीम शाथकिफा शरानू है ता मेओ मेडुयके इदर एरान के सुप्रीम लीडर खामनई ने एमर्जनसी मीटिंग गुलाई है दावा किया जा रहा है कि खामनई ने अपने कमानदर्स को साफ आदेश दे दिया है कि अब पूरे मिडलीस्ट में बहंकर जंग होने जा रही है और अब इरान को इसराइल से जंग करने के लिए आखरी युद्ध करना होगा इसराइल के प्रदानमंत्री नेतनियाहू ने संयुक्त राष्ट में पूरे मिडलीस्ट में बहंकर जंग से जुड़ा एक ऐसा नक्षा दिखा दिया है जिसने इरान, सीरिया, लिबनान, यमन और इराक के होश उड़ा दिये है अब तो ये भी खबरे आ रही है कि हमास के बाद हिजबुला का पूरी तरह से सफाया होते ही इसराइल इरान को भी पूरी तरह से थबा करने में जुड़ जाएगा इन दो तस्फीरों से साफ समझा जा सकता है कि इसराइल, हमास और हिजबुला के सफाय को लेकर कितनी बड़ी जंगी तैयारी कर चुका था एक तरफ उसरे 27 दिसंबर दिन शुकरवार को इस बुला का सबसे पावरफुल चेहरा और चीफ हसन नसरल्ला को मार डाला तो वही दूसरी तरफ नेतन्याहू ने धुनिया को वो नक्षा दिखा दिया है जिसमें फिलिस्तीन का वजूद ही नहीं है नेतन्याहू ने यही दिखाने की कोशिश की है कि हमास का सफाया हो चुका है फिलिस्तीन का मुद्धा कबर में दफन हो गया है वही नसरल्ला को मार कर इस्राइल ने दिखा दिया है कि लिबनान की तरफ से जो मिसाईल और रॉकेट हमले हो रहे थे उनका जवाब उन्हें दे दिया गया है इस्राइली डिफेंस फोर्स को मताबिक अप नसरल्ला दुनिया को डरा नहीं पाएगा हजबुला चीफ हसन नसरल्ला की मौत के बाद पूरे मिडल इस्ट में गदर मच गया है अल जजीरा की रिपोर्ट के बाद इस्राइली मिसाईल हमलों की वज़े से लिबनान में 700 से ज़ादा लोग मारे गए इसके अलावा पांच लाग से ज़ादा लोगों को अपना घर छोड़ कर जाना पड़ा है इधर पीम नेतन याहू ने इसराइली दुश्मनों पर भड़कते हुए कहा है कि हमारे पास टील की नसे है पीम नेतन याहू ने बेरूत में इसराइली हमले के बाद कहा कि हमारे दुश्मन सोचते हैं कि हम मकड़ी के जाल की तरह हैं लेकिन हमारे पास टील की नसे हैं हम आपको बता दें कि नसर अला क्यई बार अपने भाशनों में इसराइल को मकडी का जाल बता चुपा था लेकिन अब इसराइल के इसी बारूदी जाल में फस कर वो मारा जा चुपा है अलगि इरान का अभी भी यही दावा है कि ह backup चीफ हजल नसर अला है लेकिन इरान कोई सबूत नहीं दिखा पा रहा है न्यूयोक टाइम से मुताविक बेरूत पर इसराइली हमले के बाद इरान के सर्वोच नेता आयातुल्ला खामनेई ने शुकरवार रात अपने घर पर राष्टिय सुरक्षा परिशत की एक एमरजंसी मीटिंग बुलाई थी बैठक में इरानी राष्टपती मसूत पजिश्कियान ने इसराइली हमले की निंदा की और इसे वार क्राइम बताया कामनेई के सलाकार अली लारी जानी ने कहा कि इसराइल हत पार कर रहा है लोगों की हर्तिया से समधान नहीं निकलेगा दूसरे लोग उनकी जगा ले लेंगे गज़ा और लेबनान जंग धीरे धीरे पूरे मिडिलीस्ट में फैल रही है मिडिलीस्ट के नक्षे पर आपको जो देश दिखते हैं उनमें एक तरफ यहूदी देश इसराइल है जबकि दूसरी तरफ मुस्लिम मुल्क बहरीन, एरा, एरान, फिलिस्तीन, जॉडन, हुवेट, लेबनान, ओमान, पतर, सौधी अरब, सीरिया, युवेई और यमन है कुल चौधा देश है बाकि दो और देशों तुर्की और लीबिया को भी मिडिलीस्त का ही हिस्सा माना जाता है तो हो गए कुल 16 देश और इन 16 देशों में से 15 देश तो मुस्लिम है जबकि कलوتा यहुदी देश है जो 15 देशों से लड़ने का एरादा रखता है अलगी नेतन याहू ने मिडिलीस्ट के कम से कम 6 देशों को इसराइल की तरफ मिला लिया है इसलिए इरान, लिबनान, सीरिया, एराक और यमन के लिए इसराइल को आसानी से हरापाना लगभग असंभव है हिजबुल्ला चीफ हजन नसरल्ला की मौत के बात पूरे मिडिलीस्ट में गदर मच गया है इसराइल 9 दिनों से लिबनान में मिसाइल हमले कर रहा है अलजजीरा की रिपोर्ट के मताबिक इसराइली मिसाइल हमलों की वज़ा से लिबनान में 700 से ज्यादा लोग मारे गए है इसके अलावा 5 लाग से ज्यादा लोगों को अपना घर छोड़ कर जाना पड़ा है इसराइल ने लिबनान में चलाए जा रहे है उपरेशन को नौर्धन एरोज नाम दिया है अब देखना होगा कि हिजबुल्ला संग्लटन में 32 साल से चीफ रहे नसर अल्ला के मारे जाने के बाद हिजबुल्ला इसराइल से जंग कैसे करता है तो इसराइली सेना के सबसे भीशन हमले में हिजबुल्ला का चीफ नसर अल्ला मारा गया हसन नसर अल्ला खरीब 32 साल से हिजबुल्ला का चीफ था लेकिन उसकी मौत के चंद घंटों के बाद ही सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है आखिर हिजबुल्ला का अगला चीफ कौन होगा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर सामने कई नाम आ रहे हैं लेकिन दो नाम ऐसे हैं जो हिजबुल्ला के नए चीफ के तौर पर आने वाले दिनों में सामने आ सकते हैं इस रिपोर्ट में देखिए किसे मिलेगी हिजबुलाः चीफ की गद्दी हाशेम सफिदीन या शेक नईम कासिम में से कौन नसरलाः की मौट के बाद अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि हिजबुलाः के चीफ के तौर पर कौन गद्दी पर बैठेगा इसरेल लेम्नान के बीच तनाव वाले महौल में दो नामों की चर्चा सबसे ज्यादा हो रही है जुन में पहला नाम है हाशेम सफिदीन का और दूसरा नाम है शेक नईम कासिम का इन ही दोनों में से एक को आने वाले कुछी दूनों में हिजबुलाः की कमान सौपे जाने की खबरे सामने आ रही है मीडिया रेपोर्टों के मताबिक नए हिजबुलाः चीफ के तौर पर सबसे आगे जो नाम चल रहा है वो है हाशेम सफिदीन का सफिदीन हाशेम हसन नस्रला का चचेरा भाई है हाशेम हिजबुलाः की पॉलिटिकल विंग का लीडर भी है हसन नस्रलाः की तरह ही हाशेम भी मौल भी है शिया निताओं की तरह काली पगड़ी पहनने पर हाशेम को 2017 में अमेरिका ने टरर कमांडर घोशिक किया हस्बुलाः के करीबी सूत्र ने कहा कि नस्रलाः के उत्रा धिकारी माने जाने वाला हाशेम सफिदीन शुक्रवार की हमले में जिन्दा बच निकला था बताय जा रहा है कि हाशेम की वेशबूशा और हावभाव नस्रलाः से मिलते जुलते हैं तीन दशक से हाशेम सफिदीन हिजबुला की टॉप लीडर्शिप में शामिल है हाशेम लेबनान के टेरर ग्रूप का फाइनन्स चीफ बताय जाता है नसर अल्ला के खातने के बाद हाशेम मिलिटर विंग का कमांडर्ध ही बन सकता है हाशेम को संगचन के चेहरे के तौर पर स्थापत करने के लिए उसको दुनिया के अन्य देशों के नेताओं से मिलने के लिए कहा गया था इरान के साथ सफिदीन के मजबूत रिष्टे हिजबुल्ला चीफ के लिए उसकी दाविदारी को और भी ज्यादा मजबूत करते दिखाई देते हैं वहें हिजबुल्ला के नए चीफ के तौर पर एक और नाम भी सामने आया है और ये है शेक नईम कासिम का शेक नईम कासिम को भी हिजबुल्ला का नया चीफ बनाया जा सकता है शेक नईम कासिम एक शिया लबनानी मौलवी और राजनी तिक्य है वो हिजबुल्ला में दूसरे नंबर का नेता है और उसके पास डेपटी चीफ का पद है दक्षनी लबनान के खफर फिला में जन्मा नाईम कासिम 1982 में हिजबुल्ला के संस्थापक सदस्यों में से है कासिम ने 1992 से हिजबुला के दूसरे नमबर के कमांडर के रूप में काम किया है शेक नाइम कासिम हिजबुला का प्रवक्ता भी रह चुका है मीडिया रिपोर्टों की माने तो अगले कुछ दिनों में हिजबुला के नए चीफ के नाम का एलान हो जाएगा ऐसे में साफ है कि हसन नसरला के सफाय के बाद भी इजबुला की टेंशन खत्म नहीं होने वाली है क्योंकि हिजबुला की मौत का बदला लेने का इरान ने प्लैन बनाया है जिसमें हिजबुला का नया चीफ एक एहम भूमे का निभा सकता है इस्बुल्ला के चीफ नसरल्ला को धेर करने के बाद इसराइल ने लिबनान में ग्राउंड ओपरेशन के तैयारी कर ली है लिबनान पर एक्षिन के लिए इसराइल ने एक लाख रिजर्फ से निक रखे हैं और साथ ही इसराइल ने सेकेंडों में टैंक और आम्ड वकील लिबनान के सीमा के पास तैयनात कर दिया है इसके अलावा गाजा से कुछ ब्रिगेट्स को भी बुला लिया है इतना ही इसराइल ने अपने फाइटर जेट को रेडी टू अटेक मोड पर रखा है इसराइल की तैयारी देख कर ऐसा माना जा रहा है कि इसराइल बहुत ही जल्द किसी भी समय लिबनान पर अटेक कर सकता है तो इसराइल की एरफोर्स ने आप चिन बंकर बस्टर बंब से हमला किया है उसकी कीमत भी बता देते हैं क्योंकि हिजबुल्ला पर हमले की कीमत भी आपको समझना जरूरी है पूरा पश्चिमेशिया जिस बड़े युद्ध की चौकट पर बैठा हुआ है वो गाजा के बाद बेरूत में हुए इस हमले को लेकर पक्का होता हुआ नजर आ रहा है गाजा पट्टी के बाद लिबनान भी इसराइल की बंबारी में खंडर बनता जा रहा है हिजबुल्ला के कमांडर हसन नसरल्ला को कैसे टार्गेट किया गया इसे समझने के लिए नसरल्ला की लोकेशन समझे हिजबुल्ला का हेड़कौर्टर लिबनान की राजदानी बेरूट में है बेरूट में दाहिया नाम का इलाका है जो हिजबुल्ला का सबसे मजबूत गड़ माना जाता है यहां पर करीब 1.500 फीट गहरा बंकर है और यहीं 2006 से हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला का घर रहा है हसन नसरल्ला को 2016 के बाद से खुले आस्मान के नीचे नहीं देखा गया है यानि पिछले आठ साल से नसरल्ला बंकर में ही रहा है आखरी बार 2016 में हसन नसरल्ला को पबलिक के बीच देखा गया था अब तक हसन अस्रॉल्ला का पबलिक के बीच आना अचानफ हुआ कहते हैं कि इसके बारे में उनके सुरक्षा कर्मियों गृट आखरी पलों में बताय जाता है हसरनसरला के साथ बंकर में 19 सुरक्षा करमी हमेशा उसकी हिफाज़त करने के लिए तैनात रहते हैं हसरनसरला के बंकर का दर्वाजा कहां से खुटता है किन गलियों से बंकर का रास्ता है इसके बारे में हजबुल्ला की चुनदा लोगों को ही जानकारी रही है और बोब हिजबुला के सबसे खास लोग माने जाते हैं उपर इसराइल के ड्रोन और विमान जरूर मन राते हैं लेकिन जमीन के नीचे बैठे नसरल्ला के बारे में उनको भनक तक नहीं लगती थी यही वज़ा है कि असन नसरल्ला पिछले आठ सालों से अपने बंकर में ही रहा लेकिन इस बार बेनियमिन नेतन्याहू ने इस बुल्ला के महासचिप की मौत की गैरंटी मांगी थी न्यू यॉक में बैठे नेतन्याहू ने इसराइल की वायू सेना को फार्मूला बी लागू करने को ओडर दिया और फिर इसराइल ने बंकर बस्टर का बहुत ही प्लानिंग से इस्तिमाल किया पहले वीडियो में देखिए कि बेरूत में कैसे धमाका हुआ एक के बाद एक कैई बं गिराए गए, कैई ब्लास्ट हुए ये साफ साफ दिखा जा सकता है अब ऐसे धमाकों का एक ही जगा होना क्या बताता है इसे बहुत होर से समझेगा क्योंकि यही पर इस्राइल का फर्मूला बी लागू करने का तरीखा भी आपको समझ में आ जाएगा स्टेज वन में पहले इस्राइल ने GBU-28 बंकर बस्टर फायर किया और ऐसे कैई बं गिराए गए इसके बाद स्टेज टू में इस्राइल ने GBU-72 बंकर बस्टर फायर किया और इसमें ही उसने अपने ऑपरेशन नियो ओर्डर के काम्याब होने का दावा कर दिया उसे तीसरा बंकर बस्टर GBU-57 दागने की नौबत ही नहीं आई इसराइल की बंबारी में तीन तरहा के फाइटर जेट इस्तिमाल किये गए है F-16 से लेकर F-15 और F-35 पर बंकर बस्टर बंब लोड किये जाते हैं और फिर उनसे बेरूत और दक्षिनी लिबनान में बंबारी की जाती है इसराइल के ये फोस ने अब जिन बंकर बस्टर बंब से हमला किया है उनकी कीमत भी जान लीजिये तोगि हिजबुल्ला पर हमले की कीमत भी समझीनी ज़रूरी है बेरूत में हिजबुल्ला के टार्गेट पर जो बंब इस्तिमाल किये गए हैं उनकी कीमत 10 करोड रुपे से लेकर 30 करोड रुपे तक होती है ऐसे बंब को उनी टार्गेट पर इस्तिमाल किया जाता है जहां दुश्मन की मौत की 100% गैरेंटी होती है इसलिए नेतन याहू ने फर्मूला प्री का इस्तिमाल किया है और हिजबुला चीफ नसरल्ला को खत्म करने का दावा कर दिया अमाज के सुरंग नेटवर्क को तो इस्राइल भेदने में 30% ही काम्याब रहा है लेकिन लेबनान में उसने रिहाईशी मार्तों को टार्गेट बनाने में कोई कमी नहीं की अब सबकी नजर बेरूत पर भी है और तहरान पर भी है कौन सा सिगनल आएगा और फिर क्या वो सिगनल युद्ध भणकाएगा या फिर इस धमाके के बाद हिजबुला खामोश पैट जाएगा